माननीय प्रधानमंत्री जी बार बार कहते हैं आत्मनिर्भर भारत। क्या है आत्मनिर्भर भारत? अरे अपने ही गांव के गोबर से अगर आप अपने ही घर के चूल्हे जला लोगे, गैस जला लोगे, तो यही आत्मनिर्भर है। उसके बाद गैस का सिलेंडर चाहे 1000 रुपए हो जाए, चाहे 2000 रुपए हो जाए, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा।
नमस्कार दोस्तों, Punjab Today TV पर आपका स्वागत है, जहां आपको गोदी मीडिया का अनफिल्टर्ड सच दिखाया जाता है।
तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन की घंटी बजा दें। तो पहले शुरू करते हैं। दिल्ली में 27 वर्षीय मजदूर की गौ रक्षकों द्वारा हत्या कर दी गई। युवक जिसका नाम राजा राम है, वो एक फार्म हाउस के केयर टेकर का काम करता था। सावधान रहें, ये हमारे नए भारत में किसी के साथ भी हो सकता है कि आप एक दिन सड़क पर जा रहे हैं और अचानक एकदम से 10-15 लोग आकर आपको पीटने लग जाएं और पीट पीट कर आपकी हत्या कर दें। ये खुद को गौ रक्षक कहने वाले दैत्यों को किसने हक दिया है? हमारा न्यायालय आंखों पे पट्टी और मुंह में पैसा दबाकर ये सब तमाशा देखता रहता है। वहीं दूसरी ओर गाजियाबाद के एक गौशाला में आग लगने से 40 गाय की मौत हो गई। अब हमें एक बात बताएं कि जो ये गौ रक्षक हैं, ये तब कहाँ थे जब ये गाय जल रही थी और तड़प रही थी? ये सिर्फ गाय के नाम पर अपनी खुन्नस निकालने का काम करते हैं। अगली वीडियो देखकर आपकी भी आंखों में शायद आंसू आ जाएं। ये है हमारे सुप्रीम लीडर का डिजिटल इंडिया। इसको देखें और हमें बताएं कि क्या इस बच्ची का गुनाह ये है कि ये भारत में पैदा हुई या ये है कि ये भारत में मुसलमान बनकर पैदा हुई। ये वीडियो है खारगोन मध्य प्रदेश का, जहां पर
बताना है ना कहाँ जा रहे थे?
वो वहाँ जा रहे मेरे नाना के घर।
नाना के घर क्या लेके जा रही हो आप?
वो आटा।
आटा लेके जा रहे हो। रो क्यों रही हो आप?
और जाने नहीं देने, वहाँ 2 दिन से भूखे।
2 दिन से भूखे हैं। कहाँ पर?
वो तो गुलशन आया।
गुलशन नगर जा रही हो।
हाँ,
आटा और क्या लेके जा रहे हो उसमें?
चावल।
आटा और चावल। क्या नाम लिखती हो आप?
साबरी।
कहाँ रहती हो आप?
संजय नगर।
संजय नगर में रहती हो, ठीक।
आजकल दोस्तों हम जानते हैं कि गोदी मीडिया भक्तों के मन में कूट कूट कर भर रहा है कि रामनवमी के अवसर पर एक समुदाय के लोगों ने दूसरे समुदाय के लोगों के ऊपर पथराव किया। ये वीडियो उसी दिन का है और देखें जरा पथराव से पहले खारगोन में BJP के मिनिस्टर कपिल मिश्रा कैसे संघियों की भीड़ को भड़काने का काम कर रहे हैं। ये वीडियोस आपको कोई गोदी मीडिया का चैनल नहीं दिखाएगा, तो हमारी आपसे विनती है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सच लोगों तक पहुंच सके।
आज कश्मीर फाइल को देख लो और समझ लो, क्योंकि अगर आज नहीं समझे तो कल Delhi file, Bengal file, Kerala file, Bhopal file, Indore file, Khargone file देखने की जरूरत पड़ जाएगी। इसीलिए आज समझो, जो कश्मीर के अंदर हुआ वो हमारे मोहल्लों में ना हो, हमारे इलाके में ना हो, ये समझना जरूरी है। कल श्रीनगर में जामिया मस्जिद के अंदर कुछ लफंगों ने नारा लगाया, बुरहान वानी के नाम का लगाया, आजादी मांगी, मूसा आतंकवादी के नाम की आजादी मांगी। आज खरगोन की धरती से मैं उन्हें ये कहना चाहता हूं कि जो जिस घर से बुरहान निकलेगा उस घर में घुसकर मारेंगे। जिस घर से बुरहान निकलेगा उस घर से मूसा निकलेगा।
अगले क्लिप में हम देखेंगे हमारी BJP की एक मिनिस्टर का लॉजिक इतना उच्च स्तर का है कि क्या बताएं। ये मोहतरमा ये कह रही हैं कि महंगाई कम नहीं कर सकते हमारे सुप्रीम लीडर, तुम लोग अपने खर्चे कम करो। कम अकलो, तुम्हारी गलती है जो इतना खर्च करते हो। ये वीडियो देखकर हमें समझ नहीं आती कि इस बात पर हंसें या अपने देश की बर्बादी पर रोएं।
माननीय प्रधानमंत्री जी बार बार कहते हैं आत्मनिर्भर भारत। क्या है आत्मनिर्भर भारत? अरे अपने ही गांव के गोबर से अगर आप अपने ही घर के चूल्हे जला लोगे, गैस जला लोगे, तो यही आत्मनिर्भर है। उसके बाद गैस का सिलेंडर चाहे 1000 रुपए हो जाए, चाहे 2000 रुपए हो जाए, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। माननीय प्रधानमंत्री जी बार बार कहते हैं आत्मनिर्भर भारत। क्या है आत्मनिर्भर भारत? अरे अपने ही गांव के गोबर से अगर आप अपने ही घर के चूल्हे जला लोगे, गैस जला लोगे, तो यही आत्मनिर्भर है। उसके बाद गैस का सिलेंडर चाहे 1000 रुपए हो जाए, चाहे 2000 रुपए हो जाए, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा।
खारगोन में पथराव वाले विवाद पर मध्य प्रदेश के सीएम ने कितने मुस्लिमों के घर के ऊपर बुलडोजर चलवा दिया है। और हमें सिर्फ एक बात बताएं कि न्यायालय क्या नींबू पानी बनाने के लिए रखे हुए हैं। आने वाले वक्त बहुत भयानक होने वाला है अगर हमारे देश के ऐसे ही हालात रहे तो। इस क्लिप में देखें क्या बोले एमएम के असदुद्दीन ओवैसी इस विवाद पर।
पनिशमेंट दे रहे हैं। मैं आपको वीडियोस भिजाने को तैयार हूं जहां पर टारगेटेड ये सब वायलेंस हुआ है। सरकार पे जिम्मेदारी आयत नहीं होगी, सरकार BJP की हो या कांग्रेस की हो, सरकार BJP की हो या कांग्रेस की हो, ये सरकार की नाकामी है।
लेकिन
ये सरकार अगर चौकस होती
पथराव हुआ है ना सर, मैं तो आपसे पूछ रही हूं कि पथराव हुआ, ये पत्थरबाजी क्यों हुई? अगर कोई शोभा यात्रा निकाल रहा है उस पर पत्थरबाजी क्यों हुई?
100 पर 100। हाँ,
आनंद में क्या हुआ आपको पता है? पत्थरबाजी क्यों हुई? पत्थरबाजी क्यों हुई?
आप बता दीजिए मैडम, आपको सब चीज रिपोर्ट मिलती है, आप बता दीजिए, बताइए बताइए
आनंद का हम बताते हैं सर आपको क्या हुआ। आनंद में डीजे को लेकर कि डीजे क्यों यहां पर म्यूजिक क्यों चल रहा है, आवाज म्यूजिक को लेकर जो गाने जो भजन वहां बजाए जा रहे थे उसको लेकर बवाल हुआ।
जी। अच्छा,
अब ये भी आप कह रहे हैं कि ये पुलिस ने करा दिया, वहां पर लोग भिड़े।
अच्छी बात। इसी अगर वहां पर डीजे बजाया गया है तो क्या पुलिस क्या खामोश तमाशाई बनकर बैठी थी वहां पर?
हाँ,
पुलिस क्यों खामोश बैठी? पुलिस का काम क्या था वहां पर? आप जिस जगह का बात कर रहे हैं वहां पर एमआईएम पार्टी के जिम्मेदार जाकर मिले हैं पुलिस के प्रशासन से, जो गिरफ्तारी उस पर जाकर हमारे गुजरात के प्रेसिडेंट साबिर काबुलीवाला ने वहां पर जिम्मेदारों जाकर मिला है।
मैडम, मैं एक बात बता रहा हूं आपको, ये मेरी बात सुन लीजिए, आप मेरी बात सुन लीजिए।
सिद्धार्थ चौधरी,
अगर आप गोलवालकर की किताब पढ़ेंगे तो गोलवालकर ने अपनी किताब में खुद लिखा है कि जब प्रोसेशन जाता था तो लोग बाजा बजाने से कतराते थे, तो गोलवालकर ने कहा कि मैंने खुद बाजा उठाकर मस्जिद के सामने बाजा बजाया है।
ये जो क्लिप आपने देखा ये है हमारे शांतिमयी संघी जो खुद को विक्टिम बुला रहे हैं। आपके घर में घुसकर कोई तलवारें लेकर आए और आपको बुरा भला बोले और आपकी जान के ऊपर बन जाए तो आप क्या करेंगे? इनके हाथों में तलवारें हैं, ये आप साफ साफ इस क्लिप में देख सकते हैं। आइए अगले क्लिप में हम देखेंगे हमारी अंजना दीदी, जिनको पाकिस्तान से बेहद प्रेम है और हमारे देश की हालत क्या है उस पर ये मैडम एक बार भी कोई न्यूज़ नहीं दिखाती, पर पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था के ऊपर गोदी मीडिया ने पीएचडी कर रखी है।
आपको बताती थी इन्फ्लेशन रेट कैसे डबल हो चुका है, जीडीपी कैसे औंधे मुंह गिरी हुई है, कैसे पाकिस्तान का रुपया डॉलर के मुकाबले 50%, 50%। आप सोचिए क्या गुर्बत और क्या परेशानी से पाकिस्तान गुजर रहा था। आप लोग आंखें बंद किए हुए थे क्योंकि आपको इमरान खान को सपोर्ट करना था।
और आइए आगे देखते हैं कि एक असल पत्रकारिता में और गोदी मीडिया की चाटुकारिता में क्या अंतर है। बात यह है कि रवीश कुमार जब कांग्रेस की सरकार थी तब भी सरकार की नीतियों पर प्राइम टाइम शो पर सत्य सवाल खड़े करते थे, पर ये गोदी मीडिया और भक्त कभी नहीं समझेंगे।
को धर्म की नजर से देखने के इस दौर में महंगाई बहुत चालाक निकली। इसे कोई भी धर्म और अधर्म की नजर से नहीं देख रहा। ऐसा नहीं कि धर्म के नाम पर झगड़े बंद हो गए हैं, लेकिन इन झगड़ों के कारण महंगाई को लेकर समाज में व्यापक शांति फैली हुई है।
क्योंकि हिजाब के विवाद में अब ओसामा बिन लादेन के आतंकी संगठन की एंट्री हो चुकी है।
हिजाब का फटा पोस्टर निकला अलकायदा।
हिजाब वाले जिहाद के पीछे कोई और नहीं।
ये अल जवारी और आतंकवादी संगठन, ये लोग थे इस पूरे विवाद के पीछे, अंतर्राष्ट्रीय टुकड़े गैंग। पूरी हिजाब गैंग और हिजाब वाली गजवा गैंग के चेहरे से पर्दा उठा दिया।
मामला हिजाब को लेकर शुरू हुआ था। इसके बाद हिंदू यात्राओं और मंदिरों से अल्पसंख्यकों को दूर रखने की कवायद, फिर हलाल मीट का विरोध, जिसे एक BJP विधायक सीटी रवि ने मुसलमानों का आर्थिक जिहाद कहा।
आज हम देखते हैं फ्रूट्स व्यापार में ज्यादातर मुसलमान लोग ही हैं। फ्रूट्स क्षेत्र में हिंदू व्यापार करे और हर एक हिंदुओं से ही खरीदी करें।
हिंदू, मुस्लिम, क्रिस्ता, इस्लामी ಎಲ್ಲ
हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी एक ही हैं। मेरे लिए मानवता का धर्म सबसे बड़ा है। सभी धार्मिक किताबों में यही लिखा है।
और ये अल जवारी अगर कुछ बोल रहा है, ये बेशक बहुत बड़ा आतंकवादी है, ये मोस्ट वांटेड है, लेकिन बात तो ये इस्लाम के हिसाब से कर रहा होगा। हिजाब वाली किताब तो इनकी भी वही है, इनकी भी वही है, किताब तो एक ही है ना, इनकी भी और इनकी भी। यहां जो बात, तो किताब तो एक ही है ना मेरे ख्याल से।
आपकी भड़ास इस्लामी हिंदुस्तानी मुसलमानों के खिलाफ है, आपकी भड़ास इस्लाम के खिलाफ है, आपकी भड़ास कुरान के खिलाफ है। ये देशद्रोह है आपका, जो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, जो समाज में नफरत फैलाए, आप नफरत फैला रहे हैं।
संविधान की संस्थाएं इतनी कमजोर लगने लगी कि ऐसी घटनाओं की निंदाएं भी थकने लगी। क्या आपने सुना है कि प्रधानमंत्री ऐसी घटनाओं की निंदा कर रहे हों, इन्हें बंद करने की बात कर रहे हों? आखिर ये संगठन किसके दम पर बेलगाम हुए जा रहे हैं? कोई दिन ऐसा नहीं जब देश के अलग अलग हिस्सों में धर्म के आधार पर किसी को रोके और टोके जाने की घटना प्रकाशित नहीं हो रही है।
अच्छा, भारत में मुसलमान सुरक्षित नहीं है, खतरे में है मुसलमान, खतरे में है, हर जगह खतरे में है। फिर अगर भारत में खतरे में है ना तो हर जगह खतरे में है।
आप जो है
भारत में मुसलमान खतरे में है या भारत मुसलमान से खतरे में है, ये करेक्ट कर लीजिए। भारत में मुसलमान खतरे में या भारत मुसलमान से खतरे में?
116 रुपये आज पेट्रोल है, इसमें अभी देशभक्ति नहीं दिख रही है। अभी कम से कम 150 होना चाहिए। अच्छे दिन तभी तो आएंगे। अगर 150 रुपये का पेट्रोल खरीदेंगे तो और अच्छे दिन लाएंगे हमारे। मैं तो कहता हूँ भाई साहब 150 रुपये का जो है अच्छे दिन दो। मैं पेट्रोल भराने जाता हूँ भैया 1000 रुपये का अच्छे दिन दे दो, 500 का अच्छे दिन दे दो, ये अच्छे दिन है हमारे।
पेट्रोल के दाम बढ़ने से टैक्सी चलाकर गुजारा करने वाले लाखों लोगों के होश उड़े हुए हैं। 3 महीने में सीएनजी गैस की कीमत प्रति किलो 15 रुपए बढ़ चुकी है। ओला उबर के ड्राइवर मांग कर रहे हैं कि ग्राहक कार में बैठें तो एयर कंडीशन के अतिरिक्त पैसे दें।
तो जब आप लगाते हैं तो कस्टमर बोलता नहीं कि भाई एसी चलाना है तो हम नहीं देंगे पैसे?
नहीं सर, बोलते हैं, कई कस्टमर लड़ने भी लगते हैं। हाँ, लेकिन उनको समझाना पड़ता है कि हमारा खर्चा और ये सब हमारे बच्चे कैसे पलेंगे।
इतनी बातों को सुनने का धीरज किसमें है? लोग सुनने ना लगे इसलिए धर्म को लेकर तरह तरह के विवाद पैदा किए जा रहे हैं। मिडिल क्लास अब साइलेंट क्लास हो चुका है। वह परेशान है, लेकिन परेशानी को पहले की तरह नहीं देखता, ना व्यक्त करता है।
शायद मैंने मिस कर दिया होगा, असदुद्दीन ओवैसी की तरफ से आज कोई ट्वीट मैंने अभी तक तो नहीं देखा। मैं ये कह रही हूं हर तरफ सन्नाटा क्यों है?
जी मैडम,
हर तरफ सन्नाटा क्यों है? आज इतना सन्नाटा क्यों हो गया? आज इतनी खामोशी क्यों, इतना सन्नाटा क्यों है? सर मैं यही पूछ रही हूँ कितना सन्नाटा क्यों है? बड़े बड़े बयानवीर आज खामोशी धारण किए हुए, खामोशी साधे हुए सुबुही खान। आज बयानवीर कहाँ है? वापस उसी सवाल पर आ रही हूँ, आज बयानवीर कहाँ है? आज ट्विटर वीर कहाँ है? आज सोशल मीडिया वॉरियर्स कहाँ है?
कहाँ है?
सारा चीज़ महंगा है, ये महंगा, ये महंगा, ये महंगा, सब चीज़ महंगा है। कुछ नहीं कर सकते इसमें हम। क्या ले जाएंगे हम, क्या कहेंगे, गरीब आदमी कैसे खाएगा, ये बताओ आप।
2 महीना पहले नींबू 60-70 रुपए किलो बिक रहा था, अब 320 रुपए बिक रहा है। 2 साल से महंगाई के कारण आपकी बचत पर क्या असर पड़ा है, इसका हिसाब कीजिए। लोग कर भी रहे होंगे, लेकिन महंगाई के सपोर्टर के आगे चुप हैं।
अंजना जी, मैं आपसे सवाल करता हूं कि आज जब आप टीवी के स्टूडियो में आई तो आप क्या घोड़ा गाड़ी या बैलगाड़ी में तो नहीं आई होगी? जाहिर सी बात है कि आप भी मोटर कार में आई होगी, कहीं या बाइक पे आई होगी, तो उसमें पेट्रोल डीजल लगता है, तो आपको भी समझ में आया होगा कि कितना भाव बढ़ गया हो।
आज बहस हो रही है मीट पर, बहस होनी चाहिए थी डीजल पेट्रोल पर, नहीं हो रही है। महंगाई पर नहीं हो रही है।
क्योंकि हमारे एडिटोरियल मीटिंग में यह तय किया गया कि अगर देश की राजधानी में यह तय किया जाता है कि लोगों को खाने में क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, ये आम आदमी से उसके जिंदगी से जुड़ा हुआ बड़ा मुद्दा है और इस पर बहस होनी चाहिए। हमारी नजर में ये बहुत बड़ा टॉपिक है।
हर दिन रिपोर्ट करना मुश्किल होता जा रहा है। ऐसे ही रिपोर्ट करने वाले पत्रकार कम हो गए हैं। अब अगर उन पर हमले होंगे, मुकदमे होंगे, जेल भेजे जाएंगे तो पत्रकारिता का बचा खुचा हिस्सा भी ढह जाएगा। यूपी में नकल की रिपोर्ट करने के बाद बलिया में 3 पत्रकार जेल भेज दिए गए। दिल्ली में हिंदू महापंचायत के समय पत्रकारों के साथ मारपीट हुई। ऐसी घटनाएं हर दिन बढ़ती जा रही हैं। इसका फायदा सत्ता में बैठे लोग उठा रहे हैं। मीडिया से महंगाई की खबरें गायब हैं, मीडिया से मीडिया के उत्पीड़न की खबरें भी गायब हैं। अच्छी बात यह है कि आप जिस तरह से महंगाई को लेकर चुप हैं, उसी तरह मीडिया के दमन पर भी चुप हैं। मगर पॉजिटिव बात यह है कि आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बोल नहीं पा रहे, कोई बात नहीं। एक दिन जब सर झुकेगा तो उठ नहीं पाएगा। ब्रेक ले लीजिए।
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.